जुल्म जो है ये ज्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है, कहीं ना कहीं तो इस जुल्म का खात्मा ही होगा।
तो आज़म खान की पत्नी तंजीम फातिमा दे रही हैं योगी सरकार को चुनौती कि ये जुल्म ज्यादा दिन नहीं चलने वाला। बरस रही हैं आज़म खान की पत्नी, फायर हो रही हैं प्रशासन के उस एक्शन पर जिसमें उनके हमसफर पर चला दिया गया बुलडोजर। कल एकदम सुबह ही रामपुर में सपा नेता आज़म खान के हमसफर रिजॉर्ट पर पहुंच गया बाबा का बुलडोजर। एसडीएम सदर मोनिका सिंह और सीओ सिटी रवि खोखर की अगुवाई में भारी पुलिस फोर्स के साथ प्रशासन की टीम बुलडोजर्स के साथ हमसफर रिजॉर्ट पहुंची तो मानो वहां हड़कंप मच गया। बुलडोजर चला तो रिजॉर्ट की बाहरी दीवार को तोड़ा गया तो वहीं उसके परिसर में बने एक निर्माण को भी तोड़ा गया। ओवरहेड वाटर टैंक पर भी बुलडोजर चला। बुलडोजर चला तो बयान भी शुरू हो गए। ऐसे में आज़म खान की पत्नी भी बोली, बोली कि ये सब साजिश है, बोली कि इंतकाम की आंच में अंधा हो गया है प्रशासन।
मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि एक सुनियोजित षड्यंत्र के तहत जिसमें जिला प्रशासन, पुलिस और सरकार सभी शामिल हैं, उसके तहत हमारे पूरे परिवार को लगातार सजाएं दी जा रही हैं और उसी षड्यंत्र का एक हिस्सा ये षड्यंत्र भी है कि हमें बदनाम करने के लिए रिजॉर्ट पर रिजॉर्ट को तोड़ा गया है। मैं पहले ये बताना चाहती हूँ कि मुझे नोटिस सर्व किया गया था राजस्व परिषद के निरीक्षक के द्वारा, जिसे मैंने पांच तारीख को रिसीव किया था और उसमें सात दिन का समय दिया गया था कि सात दिन के में हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन अभी पांच तारीख को हमने रिसीव किया है, अभी समय सीमा खत्म होने में दो दिन का समय बाकी है और कल एक मौखिक तरीके से उन्होंने ये कहलवाया रात को कि हम कल कार्रवाई करेंगे। मैंने उनसे ये कहा कि पहली चीज तो ये है कि दूसरे मुकदमे में मेरे एसडीएम के कोर्ट में बयान है और दूसरी बात यह है कि अभी समय खत्म होने में दो दिन का समय और बाकी है, लेकिन उस पर उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। ज्यादा बढ़ गई कि उन्होंने एक चीज ये भी बता दूं कि जो गाटा संख्या वो बता रहे हैं एक सौ चौसठ चौसठ जिसमें वो कह रहे हैं कि हमसफर रिजॉर्ट की जमीन है, उसका ज्यादातर हिस्से पर जल निगम की टंकी बनी हुई है और पानी का पंप लगा हुआ है, उसकी बाउंड्री बिल्कुल अलग है और उसका हमारे हमसफर रिजॉर्ट से कोई मतलब नहीं है। ज्यादातर एक सौ चौसठ गाटा संख्या जो है उसमें टंकी और पंप है। दूसरी बात यह है कि राजस्व का जो पुराना नक्शा है उसमें वहां पर सड़क बहुत चौड़ी है, जब सड़क बहुत तंग है, जब वो सड़क दोबारा बनी तो वो डिवाइडर भी उसमें किया गया, फोर लेन बनी और वहां पर फुटपाथ भी बनाए गए। तो ज्यादातर एक सौ चौसठ रकबे का जो गाटा संख्या का हिस्सा है वो सड़क के चौड़ीकरण में भी आ गया। पहले भी मेरा बेटे अब्दुल्ला ने इस तरह की एप्लीकेशन दी थी प्रशासन को कि सड़क की नपत कराई जाए और हमारी अपनी जमीन जो है उसमें आ गई है, उसका प्रतिकर दिया जाए, लेकिन तब भी प्रशासन ने उस पर कोई गौर नहीं किया था। आज भी उन्होंने हमसे इतनी ज्यादा दुश्मनी थी कि खुद अपनी सरकार के द्वारा बनाई हुई जो जल निगम की टंकी की बाउंड्री वगैरह है वो सब तोड़ दी, सिर्फ इसलिए कि चूंकि उन्हें बदनाम करना था और हमारे रिजॉर्ट पर भी उन्होंने थोड़ा बहुत हिस्सा उसका तोड़ा है। लेकिन मैं ये बता रही हूँ कि ये जुल्म जो है ये ज्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है, कहीं ना कहीं तो इस जुल्म का खात्मा ही होगा।
तो tanzim fatima दावा करती हैं कि जो डेडलाइन नोटिस में दी गई थी उससे पहले ही बुलडोजर चला दिया गया। वो कहती है कि यह सब फर्जी तरीके से उन्हें बदनाम करने के लिए किया गया। वे आरोप लगाती हैं कि प्रशासन पूरी तरह से अराजक तत्व के दबाव में है। तो उनका इशारा किसकी ओर है और कौन है वो rampur का अराजक तत्व? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर रखें। आपको बता दें कि बीजेपी विधायक आकाश सक्सेना ने इस अवैध निर्माण को गिराने के लिए एसडीएम को एक चिट्ठी लिखी थी। इसके बाद प्रशासन की ओर से इस पर कार्रवाई की गई और azam khan के हमसफर रिजॉर्ट पर बुलडोजर एक्शन हुआ। azam khan इन दिनों सीतापुर जेल में बंद हैं, जबकि उनके बेटे अब्दुल्ला आजम हरदोई जेल में। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak।